Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश का भौगोलिक विभाजन एवं प्राकृतिक विभाजन हम कवर करने वाले हैं। इसमें मध्य प्रदेश का अगर सरल भाषा में हम बताएं आपको तो मध्य प्रदेश का आज हम भूगोल कवर करेंगे। इनसे रिलेटेड टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस नए पैटर्न पर आधारित है, जैसा कि हर वीडियोस में हम करते भी हैं। गाइस आपको बता दें ये हमारा लेक्चर नंबर फोर रहेगा। इसमें हम पहले हम तीन लेक्चर और कवर कर चुके हैं, जिसमें हम मध्य प्रदेश का इतिहास कवर किया था। पहले लेक्चर में हमने मध्य प्रदेश का प्राचीन इतिहास, दूसरे में मध्यकालीन और तीसरे में आधुनिक इतिहास कवर कर चुके हैं, जिनसे हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन हमने कवर किए थे। इस हिसाब से हम मध्य प्रदेश के इतिहास के तीन सौ क्वेश्चन कवर आपको करवा चुके हैं, बिल्कुल नए पैटर्न पर आधारित। आज का हमारा टॉपिक रहेगा मध्य प्रदेश का भूगोल, जिसमें हम मध्य प्रदेश का भौगोलिक विभाजन और प्राकृतिक विभाजन कवर करेंगे। क्लियर है? तो ये हमारा फोर्थ लेक्चर रहेगा। अगर ये मध्य प्रदेश के इतिहास वाले एक से तीन तक के लेक्चर आपने नहीं देखे तो यहाँ पर आई बटन पर हम आपको लिंक दे देंगे, जहां से क्लिक करके डायरेक्टली आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। और गाइस ये जो वीडियो रहेगा मध्य प्रदेश का भौगोलिक विभाजन या फिर मध्य प्रदेश का भूगोल, ये हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। आपका पटवारी, आबकारी आरक्षक, जेल प्रहरी, पुलिस आरक्षक या सब इंस्पेक्टर या लोक सेवा आयोग की एग्जाम जैसे पीएससी, तो इन सभी में आपके क्वेश्चंस बनेंगे। इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर से देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब भी आप कर लीजिएगा। क्लियर है गाइस? हमने finally Madhya Pradesh special test series launch कर दी है एमपी के स्पेशल MP GK की या मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की अगर हम कहें तो ये पूरी टेस्ट सीरीज टॉपिक वाइज है, जिसमें आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। पैंतीस प्लस टॉपिक है गाइस और टॉपिक वाइज एफएलटी है। एफएलटी में सौ सौ क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और एफएलटी एक्सप्लेनेशन के साथ में नए पैटर्न पर आधारित है, जैसा कि इस बार कांस्टेबल में आपके क्वेश्चन बने थे। क्लियर है? सेम टेस्ट सीरीज मिलेगी और इसका एक डेमो हमने डाल भी दिया है फ्री ऑफ कॉस्ट, आप चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, डेमो जल्द से चेकआउट कर लीजिएगा। कोई डाउट है, कुछ क्वेरी तो आप हमें नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहां पर आपको और भी बहुत सारे नोट्स और PDF file free of cost study material वाले सेक्शन में मिल जाएंगे। क्लियर है? ये हमारी दो हज़ार बाईस की स्पेशल एमपी करंट अफेयर की ई बुक है, जिसमें जनवरी दो हज़ार बाईस से दिसंबर दो हज़ार बाईस तक का पूरा करंट अफेयर दिया हुआ है। इसके अलावा ये हमारी दो हज़ार इक्कीस की ई बुक है और दो हज़ार बीस की ई बुक भी अवेलेबल है। ये एमपी जीके का स्पेशल कोर्स है, जिसमें वीडियो कोर्स आपको मिल जाएगा। तो गाइस डिस्क्रिप्शन में इन सभी के डेमो चेकआउट कर लीजिएगा, काफी अच्छा स्पेशल ऑफर चल रहा है और ये जो ऑफर है सीमित समय के लिए है, आप जल्दी कर सकते हैं। क्लियर है? आइए अब हम फाइनली स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। गाइस हमारा पहला क्वेश्चन निकल कर आ रहा है, विभाजन पूर्व मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना हुआ करता था? विभाजन से पहले मध्य प्रदेश का जो क्षेत्रफल हुआ करता था ये चार लाख तिरतालीस हजार चार सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर हुआ करता था। तो चार लाख तिरतालीस हजार चार सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, कर्क रेखा मध्य प्रदेश के किस संभाग से के सभी जिलों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा मध्य प्रदेश के भोपाल संभाग के सभी जिलों से होकर गुजरती है। चौदह जिलों से मध्य प्रदेश के होकर गुजर, गुजरती है कर्क रेखा। तो पांच जिले तो भोपाल संभाग में ही हो जाएंगे जिनसे ये मध्य प्रदेश के गुजरती है, बाकी ग्यारह जिले और है जिनसे ये होकर जाती है। तो भोपाल संभाग बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश में कर्क रेखा का उत्तरी भाग किस जलवायु से संबंधित है? सही जवाब इस क्वेश्चन का रहेगा उस उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु, उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश का अधिकांश भौगोलिक क्षेत्र किस तरह का है? तो मध्य प्रदेश का अधिकांश भौगोलिक जो क्षेत्र है ये पठारी है, पठारी बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, कर्क रेखा क्रमशः कितने देशों, राज्यों तथा मध्य प्रदेश के जिलों को स्पर्श करती है? तो गाइस मध्य प्रदेश के जिले तो हमें पता है चौदह जिलों से करती है। इसके अलावा अगर राज्यों का पता है तो आप आसानी से क्लिक कर सकते हैं आठ राज्यों से, और देशों की अगर आप बात करें तो ये अठारह देशों से आ, कर, स्पर्श करती है। तो अठारह देश, आठ राज्य और चौदह मध्य प्रदेश के जिले। तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही हो जाएगा। टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है। जितनी भी करंट की अपडेट होती है सबसे पहले हम टेलीग्राम पर ही अपडेट करते हैं। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, विभाजन पश्चात कितने भौगोलिक क्षेत्र छत्तीसगढ़ में चले गए? विभाजन पश्चात जो भौगोलिक क्षेत्र है छत्तीसगढ़ में जाने वाले उनकी संख्या दो है, तो option number first correct answer रहेगा। मध्य प्रदेश का भौगोलिक ढाल किस तरह का है? तो ये उत्तरमुखी है मध्य प्रदेश का भौगोलिक ढाल, option number C correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस भौगोलिक प्रदेश का एक तिहाई भाग समतल प्राय मैदान है? तो ये जो भौगोलिक प्रदेश है इसका नाम है Bundelkhand, option number D correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि अर्थव्यवस्था का आधार किस भौगोलिक प्रदेश को कहा जाता है? कृषि अर्थव्यवस्था का जो आधार कहा जाता है ये कहा जाता है नर्मदा सोन घाटी को। कृषि अर्थव्यवस्था इसी पठार के ऊपर बेसिकली टिकी हुई है, भौगोलिक प्रदेश इसको कृषि अर्थव्यवस्था का आधार बोला जाता है। तो option number B correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा प्राकृतिक उपभाग कौन सा है? सबसे छोटा पूछा है आपसे प्राकृतिक उपभाग, और ये है आपका बघेलखंड का पठार। लांजी पर्वत श्रेणी किस जिले में स्थित है? लांजी पर्वत श्रेणी आपकी मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में देखने को मिलती है। बलुआ पत्थरों की प्रधानता वाली पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो बलुआ पत्थरों की प्रधानता वाली जो पर्वत श्रृंखला है इसका नाम है विंध्याचल पर्वत श्रृंखला। चूलीगरी श्रेणी की ऊंचाई कितनी है? चूलीगरी श्रेणी की जो ऊंचाई है यह है बारह सौ पंद्रह मीटर। निम्न में से कौन सतत श्रृंखला के रूप में अवस्थित है? सही जवाब इस क्वेश्चन का रहेगा हमारा, निम्न में से कौन सतत श्रृंखला के रूप में अवस्थित है? सही जवाब रहेगा Satpura, option number B correct answer हो जाएगा। निम्न में से कौन अवशिष्ट पर्वत श्रृंखला के रूप में अवस्थित है? सही जवाब रहेगा हमारा विंध्याचल पर्वत। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी पर्वत श्रृंखला हिमाल हिमाचल है? ये हिमालय कर लीजिएगा, हिमालय से प्राचीन मानी जाती है। निम्न में से कौन सी पर्वत श्रृंखला हिमालय से प्राचीन मानी जाती है? सही जवाब इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? देखिए सतपुड़ा भी रिपीट हो चुका है, इस एक की जगह आप अरावली अगर कर सकते हैं, अरावली यहाँ पर आप कर लीजिएगा। क्लियर है। तो निम्न में से कौन सी पर्वत श्रृंखला हिमालय से प्राचीन मानी जाती है? और ये मानी जाती है सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब चला जाए। कोयला संसाधनों से संयंत्र श्रृंखला मानी जाती है, तो ये जो मानी जाती है मध्य सतपुड़ा श्रेणी मानी जाती है। निम्न में निम्न में से कौन पर्वत श्रृंखला अधिक राज्यों से विस्तारित है? तो ये जो पर्वत श्रृंखला है ये है आपकी विंध्याचल पर्वत श्रृंखला। ग्रेनाइट चट्टानों की प्रधानता वाली पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो ये है सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, जिसमें ग्रेनाइट चट्टानों की प्रधानता होती है। सिद्धराज पर्वत कहाँ पर स्थित है? ये आपका दतिया जिले में स्थित है सिद्धराज पर्वत। मध्य प्रदेश में महाद्वीपीय जलवायु की परिस्थितियां किससे कारण से होती है? तो ये होती है भू आवेष्टित होने के कारण।
कोपेन ने मध्य प्रदेश की जलवायु को कितने वर्गों में विभाजित किया है? कोपेन के द्वारा मध्य प्रदेश की जलवायु को इनमें से कोई नहीं, यानी तीन भी नहीं, चार भी नहीं और पांच भी नहीं, इनमें से हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, सामान्य गर्मी तथा चरम शीत अवस्था किस भौगोलिक प्रदेश से संबंधित है? और ये विंध्य सतपुड़ा पर्वतीय क्षेत्र से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महासागरीय चक्रवात किस क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करता है? महासागरीय चक्रवात जो प्रभावित करता है ये इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, मालवा के पठार को भी नहीं, उत्तर के मैदान को भी नहीं, दोनों को नहीं करता है, तो इनमें से कोई नहीं, एक ही ऑप्शन बचा है हमारे पास में, ऑप्शन नंबर डी। सामान्य ढाल तथा चरम ग्रीष्म अवस्था किस भौगोलिक प्रदेश से संबंधित है? सही जवाब इस क्वेश्चन का रहेगा नर्मदा घाटी से संबंधित है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। टी श्री मल्ला नारायण ने मध्य प्रदेश की जलवायु को कितने भागों में विभाजित किया है या कितने वर्गों में विभाजित किया है? तो चार में नहीं किया है, पांच में नहीं किया है, तो दो में भी नहीं किया है। तो हमारे पास में एक ही ऑप्शन बचा है, इनमें से कोई नहीं, इसलिए डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, समशीतोष्ण महाद्वीपीय जलवायु किस क्षेत्र से संबंधित है? और ये संबंधित है मालवा के पठार से। क्वेश्चन इस तरह से भी बन सकता है कि मालवा की जलवायु किस तरह की है, समशीतोष्ण महाद्वीपीय जलवायु है मालवा के पठार की। मध्य प्रदेश की आइसोथर्मल लाइन कितनी है, तो कितनी सेल्सियस की है? तो गाइस इक्कीस दशमलव इक्कीस डिग्री सेल्सियस होती है मध्य प्रदेश की आइसोथर्मल लाइन। चरम शीत तथा चरम ग्रीष्म अवस्था संबंधित है, ये जो अवस्था है ये उत्तर का मैदान से संबंधित है। मध्य प्रदेश का अधिकांश भाग किस तरह का है? तो मध्य प्रदेश का अधिकांश जो भाग है ये अतितापी है। किस तरह का है? अतितापी मध्य प्रदेश का अधिकांश भाग है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की समवर्षा रेखा है। मध्य प्रदेश की समवर्षा जो रेखा है ये 100 सेंटीमीटर है, 100 centimetre first option correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न शब्दावलियों में से कौन मध्य प्रदेश की जलवायु से संबंधित नहीं है? इस मध्य प्रदेश की जलवायु से के फेवर में क्वेश्चन है और यहाँ पर सियाला, उनाला और मावठ दे रखा है। ये तो बेसिकली एक मौसम की शब्दावलियां इनको ऐसे बोला जा सकता है, और जलवायु की ये नहीं है, मौसम की ये है, इसलिए हमारा इनमें से कोई नहीं, option number D correct answer रहेगा। मध्य प्रदेश को कितने वर्षों वर्षा जो क्षेत्र है इनमें विभाजित किया गया है? यहाँ पर तीन दो एक दे रखा है और इनमें से कोई भी नहीं है, इसलिए डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। थॉर्न स्वेट ने मध्य प्रदेश की जलवायु को कितने वर्गों में विभाजित किया है? इनके द्वारा मध्य प्रदेश की जलवायु पाँच, चार और छः ये तीनों में नहीं किया गया है, इसलिए करेक्ट आंसर रहेगा इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी। मध्य प्रदेश का वार्षिक औसत तापमान कितना है? करेक्ट आंसर आपको बताना है। सही जवाब रहेगा तैंतीस degree Celsius, option number first. Clear है। अगला क्वेश्चन है, न्यूनतम वन प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? और ये जो जिला है इसका नाम है उज्जैन जिला, न्यूनतम वन प्रतिशत वाला। अधिकतम वन प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? सही जवाब रहेगा बालाघाट जिला, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश में किन वनों का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जो प्रतिशत में वन देखने को मिलते हैं ये है आरक्षित वन। वन विभाग द्वारा मध्य प्रदेश के वनों को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? सही जवाब रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर बी तीन। वन विभाग द्वारा मध्य प्रदेश के वनों को तीन वर्गों में विभाजित किया गया है।
सागर दमोह तथा आसपास के क्षेत्र किस प्रकार के वनों से संबंधित है? तो गाइस सागर दमोह और उसके आसपास का जो क्षेत्र है ये सारा क्षेत्र विरल वन वाले क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इस तरह के वनों से संबंधित ये है विरल one. Option number B correct answer रहेगा। साल वनों की सघनता किस जिले में सर्वाधिक है? ये जो जिला है ये है होशंगाबाद जिला, जहां पर साल वनों की सघनता देखने को मिलती है। पर्यावरण नियोजन तथा समन्वय संगठन की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? उन्नीस सौ इक्यासी, नाइनटीन एटी वन हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश जैव विविधता प्रशिक्षण परीक्षण केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये जो केंद्र है ये उमरिया में स्थित है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, औषधि उत्पाद तथा विपणन संस्था कहाँ पर स्थित है? तो ये आपकी भोपाल में स्थित है, औषधि उत्पाद तथा विपणन संस्था। मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ की स्थापना किस वर्ष में की गई? इसकी स्थापना की गई थी नाइनटीन एटी फोर, उन्नीस सौ चौरासी में। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश जैव विविधता बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो जैव विविधता बोर्ड की स्थापना की गई थी दो हज़ार दस, उन्नीस और छप्पन, इन तीनों में नहीं की गई थी और एक ही ऑप्शन बचा है, इनमें से कोई नहीं, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश आपदा प्रबंधन संस्था की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? सही जवाब रहेगा हमारा आपदा प्रबंधन संस्थान की यहाँ पर बात की जा रही है और इसके करेक्ट आंसर रहेगा नाइनटीन एटी सेवन में हुई थी इसकी स्थापना, तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश में जैव विविधता पार्क कहाँ पर स्थित है? जैव विविधता पार्क सतना जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश में प्लास्टिक थैलियों में प्रतिबंध जो लगाया गया था, इन प्लास्टिक की थैलियों पर, ये किस सन में लगाया गया था? तो ये दो हज़ार सत्रह में लगाया गया था। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश में मोहन नामक सफेद जो बाघ मिला था ये किस वर्ष में मिला था? तो ये मिला था नाइनटीन फिफ्टी वन में, फिफ्टी वन डी ऑप्शन के साथ में सही जवाब चला जाएगा। गाइस हमने हमारी mp gk की special test series Madhya Pradesh सामान्य ज्ञान की लॉन्च कर दी है, जिसमें टॉपिक वाइज मध्य प्रदेश का पूरा जीके डाला है और टेस्ट एफएलटी के फॉर्मेट में ये रहेगा, जो कि पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ में रहेगा और नए पैटर्न पर आधारित है। आपने इसका डेमो चेकआउट नहीं किया है तो डेमो चेकआउट कर लीजिएगा, काफी स्पेशल है। और जो ये क्वेश्चंस हम इस वीडियो में हम टॉप हंड्रेड हंड्रेड फॉर्मेट की करवा रहे हैं, ये क्वेश्चंस ऐसा नहीं है कि एक ही क्वेश्चन हमने उसमें डाल दिए हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये आपके सेपरेट अलग क्वेश्चन है जो कि हम आपको इस सीरीज में करवा रहे हैं। इसमें आपको कुछ अलग चीजें देखने को मिलेगी और यहाँ पर कोर्स हमने बनाया है गाइस, तो ऑब्वियसली बात है कि इसमें कुछ आपको जो कंटेंट देखने को मिलेगा कुछ यूनिक ही देखने को मिलेगा। तो आप, आप एक बार डेमो जरूर से चेकआउट कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहां से क्लिक कर सकते हैं। क्लियर है? डेमो का कोई चार्ज नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप चेक कर सकते हैं। और कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है। दो हज़ार बाईस की स्पेशल ई बुक है हमारी, जिसमें जनवरी दो हज़ार बाईस से दिसंबर दो हज़ार बाईस तक का पूरा मध्य प्रदेश का करंट अफेयर है, जो कि मध्य प्रदेश की एग्जाम के लिए काफी ज्यादा जरूरी होता है। क्लियर है? तो ये सारा जो करंट अफेयर है ये इसी ई बुक में आपको मिल जाएगा। ये दो हज़ार इक्कीस की ई बुक अवेलेबल है। MP gk का स्पेशल कोर्स है। इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, जिन पर काफी अच्छा स्पेशल ऑफर भी चल रहा है। ऑफर सीमित समय के लिए है, जल्दी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश झील संरक्षण प्राधिकरण कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश झील संरक्षण प्राधिकरण जो है ये भोपाल में स्थित है।
अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश को सर्वप्रथम बाघ राज्य का दर्जा कब प्राप्त हुआ? मध्य प्रदेश को सर्वप्रथम बाघ राज्य का जो दर्जा मिला था ये मिला था 1995 में। वोचू बिंदु कहाँ पर स्थित है? वोचू बिंदु जो है आपको पता होना चाहिए जानापाव पहाड़ी महू पर स्थित है, जहां से चंबल नदी निकलती है। तो वोचू जो पॉइंट है यहाँ से निकलती है चंबल नदी, और ये आता है आपका जिला दे रखा है आपका, तो ये इंदौर जिले में आता है क्योंकि महू इंदौर के ही अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, सीप नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है? सीप नदी का उद्गम हुआ है श्योपुर से। श्योपुर हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। ग्राम अमोदिया किस नदी का उद्गम स्थल है? ग्राम अमोदिया केन नदी का उद्गम स्थल। सीटा तथा रंजात परियोजना किस नदी से संबंधित है? सीटा तथा रंजात जो परियोजना है ये है चंबल नदी से संबंधित। अगला क्वेश्चन है, त्रिवेणी नदी का संगम किस स्थान पर है? त्रिवेणी नदी का जो संगम है ये उज्जैन किस स्थान पर है संगम? उज्जैन में ये स्थित है। अगला क्वेश्चन है, किस नदी के नाम पर भारतीय नौसेना जहाज का नाम रखा गया है? तो ये जो रखा गया है ये बेतवा नदी के नाम पर रखा गया है। कनक भंगा किस नदी का नाम है? कनक भंगा या कनक श्रृंगा ये कहा जाता है क्षिप्रा नदी को। क्षिप्रा नदी option number B correct answer हो जाएगा। मोक्षदायिनी नदी किस नदी को कहा गया है? तो ये भी क्षिप्रा नदी को ही कहा गया है। ये ऑप्शन यहाँ से भी सही जवाब रहेगा। आलू उत्पादन हेतु प्रसिद्ध जो नदी है ये कौन सी है? तो आलू उत्पादन के लिए प्रसिद्ध नदी मानी जाती है खान नदी। खान नदी जो कि इंदौर इसी के किनारे स्थित है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। बेतवा नदी बोर्ड अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? तो ये हुआ था 1976 में, 1976 में। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। खोडेरिया मारू पुरातात्विक स्थल किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये तुम्बड़ जो नदी है इसके किनारे स्थित है खोडेरिया मारू पुरातात्विक स्थल। बेतवा नदी की लंबाई आपको बताना है, कुमरा गांव रायसेन से निकलती है, इसकी लंबाई कितनी है? सही जवाब रहेगा 480 किलोमीटर। ये जो लंबाई है ये आपको अलग अलग बुक्स में अलग अलग डेटा मिल सकता है, आप याद रखिएगा। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सबसे सुंदर नदी कौन सी है? ब्यूटीफुल रिवर की अगर हम बात करें एमपी की, तो यह है कैन नदी। Ken first option correct answer रहेगा। मध्य प्रदेश की प्रथम नदी जोड़ो परियोजना किस वर्ष में प्रारंभ हुई थी? तो ये प्रारंभ हुई थी सन 2005 में। संजर या फिर सजर नामक पत्थर किस नदी से प्राप्त होता है? तो सजर नामक पत्थर जो मिलता है ये केन नदी से ही मिलता है। ऋषि बाणभट्ट का आश्रम किस नदी के किनारे स्थित है? ऋषि बाणभट्ट का जो आश्रम है ये सोन नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बसामन मामा तीर्थ स्थल किस नदी के किनारे स्थित है? सही जवाब रहेगा तमस नदी, जिसको तमसा तावो भी बोला जाता है, तो सतना से बेसिकली ये निकलती है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। पवई परियोजना किस नदी में निर्मित है? पवई परियोजना जो निर्मित है ये निर्मित है केन नदी में। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। शंभुधारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? शंभुधारा जलप्रपात नर्मदा नदी पर बना हुआ है। किस जलप्रपात का नाम ऋषि के नाम पर रखा गया है या फिर नाम पर है? तो ये जो जलप्रपात है इसका नाम है दुग्धधारा जलप्रपात, ये एक ऋषि के नाम पर है। पुखराज अभियान का संबंध किससे है? तो इस पुखराज अभियान जो है इसका संबंध है अवैध रेत खनन से। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा।
नर्मदा नदी द्वारा डेल्टा का निर्माण न करना किस कारण से होता है? यानी कि पूछा है क्वेश्चन में नर्मदा नदी डेल्टा का निर्माण क्यों नहीं करती है? क्योंकि रेत मिट्टी होती है उसमें, इसलिए वो नर्मदा नदी डेल्टा नहीं बनाती है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा, रेत मिट्टी का होना। नर्मदा नदी को जीवित नदी का दर्जा कब प्रदान किया गया है? नर्मदा नदी को जीवित नदी का जो दर्जा दिया गया है ये दिया गया 2017 में। Option number B correct answer हो जाएगा। चिंकी परियोजना किस नदी पर प्रस्तावित है? चिंकी नदी जो है, चिंकी परियोजना जो है ये बेसिकली आपको बताना है। सही जवाब क्या रहेगा, जल्दी से क्लिक आप करिएगा। ले रहे तो गाइज I think आपने क्लिक कर लिया होगा। चिंकी परियोजना जो प्रस्तावित है कि किस नदी पर है, यह है आपकी शक्कर नदी पर, जो कि आपकी नर्मदा नदी की सहायक नदी है शक्कर नदी की परियोजना है चिंकी परियोजना शक्कर नदी की। अगला क्वेश्चन है, वाराही गंगा किस नदी का अन्य नाम है? वाराही गंगा सीता रेखा जो नदी है इसका अन्य नाम है। मध्य प्रदेश का स्वर्ण मंदिर किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थ्री स्टार इसके सामने आप लगा लीजिएगा, हंड्रेड टेन परसेंट पूछा जाएगा। शालीवाहन मंदिर इसको मध्य प्रदेश का स्वर्ण मंदिर कहा जाता है। मध्य प्रदेश में सबसे छोटा अपवाह तंत्र कौन सा है? तो ये है महानदी अपवाह तंत्र। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हमारा रहेगा। अगला क्वेश्चन है, आदिवासी गंगा किस नदी को कहा जाता है? आदिवासी जो गंगा कहा जाता है ये किस नदी को कहा जाता है, ये आपसे पूछा है। तो सही जवाब रहेगा माही नदी को, जो कि धार जिले से निकलती है। बान सुजारा परियोजना, सुजारा जो परियोजना है ये किस नदी पर निर्मित है, किस जिले में स्थित है, माफ कीजिएगा। बान सुजारा जो परियोजना है ये टीकमगढ़ जिले में स्थित है। गुलाब सागर महान परियोजना किस जिले से संबंधित है? तो गुलाब सागर की अगर हम बात करें महान परियोजना की, तो सीधी जिले से इसका संबंध रहा है। नदी जोड़ो परियोजना के जनक किसे माना जाता है? आर्थर कॉटनर को माना जाता है नदी जोड़ो परियोजना के जनक। सिंचाई अनुसंधान संचालनालय का गठन किस वर्ष में हुआ था? सिंचाई अनुसंधान संचालनालय का जो गठन हुआ था ये हुआ था 1964, उन्नीस सौ चौसठ में। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। भदभदा जलप्रपात किस नदी पर बना हुआ है, जो कि भोपाल में स्थित है? भदभदा जलप्रपात जो है गोर नदी पर बना हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, मुरुम नाला सिंचाई परियोजना किस जिले से संबंधित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बालाघाट हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चूना पत्थर उत्पाद में उत्पादन में प्रथम जिला कौन सा है? चूना पत्थर उत्पादन में पहला जो जिला है इसका नाम है सतना जिला। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में मध्य प्रदेश में लगभग कितने खनिजों का उत्पादन होता है? तो मध्य प्रदेश में वर्तमान में लगभग 20 खनिजों का उत्पादन होता है। मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम गैस खोज की खोज की गई थी किस स्थान पर हुई थी? तो ये हुई थी दमोह जिले में मध्य प्रदेश के गैस की सबसे पहले खोज। मध्य प्रदेश में निम्न में से किस स्थान में परमाणु ऊर्जा संयंत्र प्रस्तावित है? तो ये जो प्रस्तावित है भीमपुर में प्रस्तावित है। फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब रहेगा। मध्य प्रदेश में नवीन ऊर्जा सौर नीति किस वर्ष में अस्तित्व में आई थी? तो ये आई थी सन 2012 में।
मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी ताप विद्युत परियोजना कौन सी है? तो सबसे बड़ी ताप विद्युत परियोजना की बात की जा रही है, विंध्याचल ताप विद्युत परियोजना मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी विद्युत परियोजना है। मध्य प्रदेश में हीरे की सबसे बड़ी खदान कौन सी है? तो ये मझगांवा है, जो कि पन्ना जिले में आती है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश नवीन तथा अक्षय विभाग की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो ये हुई थी आपकी उन्नीस सौ बयासी में, 1982, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश गौण खनिज अधिनियम किस वर्ष आया? तो मध्य प्रदेश गौण खनिज अधिनियम जो आया ये आया आपका 1996 में, उन्नीस सौ छियानवे हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। Rewa ultra mega power project का परिचालन कब प्रारंभ हुआ? आप सभी को पता ही है, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, 10 जुलाई को 2020 में, 10 जुलाई 2020 को Rewa ultra mega power project का परिचालन प्रारंभ हुआ था। मध्य प्रदेश राज्य विद्युत नियामक आयोग का कब अस्तित्व में आया? तो राज्य विद्युत नियामक आयोग की अगर हम बात करें तो यह आया था उन्नीस सौ अठानवे में अस्तित्व में। ऑप्शन नंबर बी के साथ में सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का रेणुकूट किसे कहा जाता है? मध्य प्रदेश का जो रेणुकूट कहा जाता है ये अमरकंटक को कहा जाता है। Amarkantak C option correct answer रहेगा। गाइज आज आपको क्वेश्चन ऑफ द डे हम दे देते हैं। आज का आपका जो क्वेश्चन ऑफ द डे रहेगा ये ये रहेगा कि अमरकंटक जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, अमरकंटक यहाँ से कितनी नदियों का उद्गम होता है? अमरकंटक से मध्य प्रदेश में कितनी नदियां निकलती है ये आपको बेसिकली बताना है। क्लियर है? जल्दी से कमेंट करके बता दीजिएगा, क्वेश्चन ऑफ द डे आपका ये रहेगा। क्लियर है? जल्दी जल्दी बताइएगा सभी लोग कि क्या क्या इसका राइट आंसर आपका रहेगा। अगला क्वेश्चन है, वन्य जीवों को गोद लेने की व्यवस्था किस राष्ट्रीय उद्यान से प्रारंभ हुई थी? तो ये हुई वन विहार राष्ट्रीय उद्यान से, और आई थिंक ये 2022 के करंट अफेयर का ही क्वेश्चन है। क्लियर है? तो गाइज ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चंस काफी पूछे जाते हैं। क्लियर है? हम आपको बता दें गाइस, हमने 2022 की हमारी एमपी करंट अफेयर की जो ई बुक है उसमें काफी डिटेल के साथ इसको कवर किया है और काफी अच्छी अच्छी चीजें वहां पर स्टैटिक जीके की भी हमने डाली है। आपने चेकआउट नहीं किया है कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है। अगला क्वेश्चन है, सिद्ध बाबा पर्वत की ऊंचाई कितनी है? सिद्ध बाबा पर्वत की जो ऊंचाई है यह है ग्यारह सौ बहत्तर मीटर, ग्यारह सौ बहत्तर मीटर सिद्ध बाबा पर्वत की ऊंचाई है। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। गाइस हमारी स्पेशल जो ई बुक है और इसके अलावा हमारे कुछ कोर्सेज भी हैं, जैसे कि हमने अभी लॉन्च की है मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की स्पेशल टेस्ट सीरीज, ये सभी के बारे में आपको बता दिया, इनके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेकआउट आप एक बार जरूर से कीजिएगा। ये कुछ कोर्सेस है जैसे कि ई बुक वगैरह, इनका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, काफी अच्छे स्पेशल ऑफर चल रहा है, चेकआउट कर लीजिएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कैसा नहीं लगा आप हमें कमेंट में कमेंट के माध्यम से जरूर से बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से करें, और अगर आप चाहते हैं कि किसी और भी टॉपिक पर वीडियोस आपके लिए लेकर आया जाए, जैसे कि सामान्य हिंदी, सामान्य जो कि प्रबंधन, इसके अलावा सामान्य विज्ञान या और कोई भी टॉपिक अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए आप हमें कमेंट में एक कमेंट करके बता सकते हैं। क्लियर है कि आप इस टॉपिक पर वीडियोस लेकर आइए, तो हम कोशिश करेंगे कि आपको जल्द से जल्द उस टॉपिक पर वीडियोस प्रोवाइड करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि हमें सपोर्ट मिल पाए, मोटिवेशन मिले और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस और अच्छा अच्छा कंटेंट आपके लिए लेकर आने की पूरी कोशिश करें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।